Welcome everyone, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। अगर आप SSC IMD scientific assistant की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से अपनी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए, क्या-क्या प्रिपेयर करना चाहिए, कौन सी बुक से आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए, जिससे लास्ट का जो ये डेढ़ दो महीना बचा है इसमें आप अपना मैक्सिमम आउटपुट निकाल सको। देखिए, ये एग्ज़ाम जिनमें आपको स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट मांगते हैं, इनको निकालना सबसे ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि अगर आपकी सब्जेक्ट में पकड़ अच्छी है तो आधा काम आपका वैसे ही बन जाएगा और काफ़ी सारे बच्चों से आप आगे निकल जाओगे। यानी अगर आपकी फिजिक्स या फिर कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन तीनों में से किसी में भी अच्छी पकड़ है या फिर आप इनकी बेसिक चीज़ों को जानते हो तो आप आसानी से इसको क्वालिफाई कर जाओगे अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देख लिया। आपको जो टोटल फॉर्म भरे गए हैं जो कि है ढाई लाख और वैकेंसी आपकी ओनली 900 है, तो इससे घबराना नहीं है, क्योंकि इसमें आधे से ज़्यादा बच्चे तो वो होते हैं जो कि फॉर्म भरते हैं केवल और एग्ज़ाम देते ही नहीं हैं, क्योंकि एस सी, एस टी और साथ में फीमेल वालों के लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री है, तो वो फॉर्म तो भर देते हैं और एग्ज़ाम सेंटर अगर बिल्कुल पास आ गया तो एग्ज़ाम दे देंगे, वरना नहीं देंगे। तो आप ये मानो कि लगभग एक लाख बच्चे ऐसे होंगे जो कि सिंसियर प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जिनसे आपका असली कंपटीशन है। यानी आपको एक लाख में से लगभग हज़ार बच्चों में आना पड़ेगा, तो एक परसेंट बच्चों में आपको आना पड़ेगा अगर आपको इसको क्वालिफाई करना है। तो ये बिल्कुल आसान भी नहीं है और बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है। साथ ही ये सिंगल स्टेज एग्ज़ाम है, तो इसकी कट ऑफ भी हो सकता है कि हाई जाए। और लेवल सिक्स का एग्ज़ाम है, बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, तो इसके लिए आपको तगड़ी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं कि आपको कौन सी बुक्स इसमें पढ़नी चाहिए और क्या प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी आपकी रहनी चाहिए। मैं आपको स्टेप वाइज बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको वो वो सारी चीज़ें देखने को मिलेगी जो इस चैनल पर नहीं है। तो सबसे पहले आपका आता है स्टेप नंबर वन। इसमें देखिए लास्ट का जो डेढ़ दो महीना बचा है, इसमें मुझे लगता है कि लगभग लगभग आपकी प्रिपरेशन हो चुकी है और लास्ट स्टेज पर आप प्रिपेयर कर रहे हो। लेकिन काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके कुछ टॉपिक छूटे हुए हैं, तो वो आप कहाँ से करोगे, उसके लिए मैं आपको एक नीचे प्लेलिस्ट की लिंक दूंगा, वहाँ से मैंने आपको बताया है कि कौन सा वीडियो आपको कहाँ से देखना है। जैसे परसेंटेज आपको अगर नहीं आ रहा है तो आपको यूट्यूब पर कौन सा बेस्ट वीडियो मिलेगा, बेस्ट कंटेंट मिलेगा, वो मैंने आपको सजेस्ट किया है। तो इसमें मेरी काफ़ी मेहनत लगी है, आप ज़रूर इसको, इस वीडियो को देखिएगा। कहीं पर भी आपको कोई भी टॉपिक में दिक्कत आ रही है तो वो यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है, वहाँ से आप देख सकते हो। इस प्रकार से आप अपना पूरा जो सिलेबस है वो कवर कर लीजिए। उसके बाद में दो नंबर चीज़ आती है आपकी बुक्स। अब बुक्स आपको कौन-कौन सी पढ़नी है देखते हैं। सबसे पहले पेपर वन के लिए जो बुक्स है वो मैंने आपको काफ़ी बार बता दी है, फिर भी जो नए व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ। नंबर वन इंग्लिश। तो इंग्लिश के लिए मैंने आपको काफ़ी बार बताया है, नीतू सिंह की जो वॉल्यूम वन बुक है उसको आपको बार-बार करना है, कम से कम दो से तीन बार इसको कर लेना है।
इसकी जितनी भी सारी चीज़ें हैं, वो कैब, कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर, सब कुछ आपको पढ़ना है। ये बुक अगर आप कर लोगे तो आपकी कंप्लीट इंग्लिश हो जाएगी। फिर भी अगर आपके वोकैब में दिक्कत रहती है तो एक और बुक मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, एस पी बख्शी। और ग्रामर में आपको ज़्यादा ही दिक्कत आ रही है तो आप एक बुक पढ़ सकते हो जो कि है मिरर ऑफ कॉमन एरर। लेकिन आप पहले एक बुक कंप्लीट कीजिए, अगर ये आप अच्छे से कर लेंगे तो बाकी बुक्स आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद में आते हैं जीके पर। जीके के लिए आपको एक बुक है ल्यूसेंट, वो पढ़नी चाहिए और इसको बार-बार करना चाहिए। अगर ये कर लोगे तो आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देन आपका आता है मैथमेटिक्स। मैथ में देखिए, अगर आपको बेसिक से करना है तो किरण पब्लिकेशन की एक बुक आती है जो कि विशेषकर C G L, C H S L वाले बच्चे ही पढ़ते हैं, जो कि आपको दिख रही होगी। अगर ये बुक पढ़ने का आपके पास टाइम है तो आप पढ़ सकते हो, वरना एक बुक है राकेश यादव क्लास नोट्स, ये पढ़ लो तो भी आपका कंप्लीट मैथ हो जाएगा। उस और इसमें आपको ट्रिक के माध्यम से बताया गया है। तो जो नए बच्चे हैं बेसिक से पढ़ने वाले, उनके लिए थोड़ा दिक्कत आएगी, तो वो आप किरण पब्लिकेशन से कवर कर लेना। इसके बाद में बारी आती है आपकी रीजनिंग की। तो रीजनिंग में आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर ही ध्यान दो, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं उन पर ध्यान दो, वो सारे आप कवर कर लो। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए दो बुक्स आती है आपके सामने, किरण और राकेश यादव। दोनों में से आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन किरण में जो भाषा है वो ज़्यादा आसान आपको दी गई है। अगर आप नए बच्चे हो बिल्कुल तो किरण पब्लिकेशन पे जाइए, और अगर आपने बहुत कुछ पढ़ लिया है और किरण एक बार कर ली है तो आप राकेश यादव पे शिफ्ट हो सकते हो। इसके बाद में आता है आपका पेपर नंबर टू, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है आपके लिए, क्योंकि पेपर वन की इंफॉर्मेशन हर जगह अवेलेबल है, लेकिन पेपर टू के लिए जो बुक्स हैं वो मैं आपको आज बताऊंगा। सबसे पहले नंबर वन फिजिक्स। फिजिक्स के लिए मैंने काफ़ी सारी बुक्स को देखा और कोशिश करी कि उसमें से बेस्ट बुक को निकाल पाऊँ, लेकिन एन सी ई आर टी से जो इलेवन ट्वेल्थ की है उससे ज़्यादा अच्छी मुझे कोई भी बुक नहीं लगी। हालांकि एन सी ई आर टी की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी सी हो सकता है कि आपको टिपिकल लगे, लेकिन वही आपको पार लगाएगी। तो एन सी ई आर टी की जो बुक्स है ना इलेवन ट्वेल्थ की, वो आपको पढ़नी है अगर आप फिजिक्स से अपना पेपर लिख रहे हो। इसके बाद में आपकी बारी आती है कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स की। तो कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी मैंने काफ़ी बुक्स देखी, उनमें से मुझे ये बुक अच्छी लगी जो कि है SSC scientific assistant. एक तो इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन की आती है और एक आती है आपकी कंप्यूटर साइंस की। ये दोनों किरण पब्लिकेशन की बुक्स हैं। अगर आपको अच्छी लगे तो आप इनको देख सकते हो। इनके मैं थोड़ी बहुत जो पेजेस की फ़ोटो है वो साइड में डाल दूंगा। अगर आपको अच्छी लग रही हो, जो कि मुझे तो बहुत अच्छी लगी है, तो आप इसको बाई कर सकते हो। नीचे मैं आपको इनकी लिंक्स भी दे दूंगा। तो इस प्रकार से पेपर वन और पेपर टू दोनों की बुक्स भी हो जाएगी और कहाँ से आपको वीडियोस देखने हैं वो भी मैंने आपको बता दिए। इसके बाद में बारी आती है स्टेज नंबर तीन की, और वो है आपकी टेस्ट सीरीज़। अब टेस्ट सीरीज़ कहाँ से देनी है वो मैंने आपको बार-बार बता रखा है। अगर आप रेगुलर हमारे व्यूअर हो तो टेस्ट सीरीज़ नंबर वन मैं रखता हूँ टेस्ट बुक को। ये टेस्ट सीरीज़ आपको ज़रूर ज़रूर लेनी है और इसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा भी एक टेस्ट सीरीज़ है जो कि है मॉक्स ट्री, ये भी आप दे सकते हो, लेकिन पहले टेस्ट बुक को आप प्रीफरेंस दो। और टेस्ट बुक के अलावा भी अगर आप एक और मॉक टेस्ट लेना चाहते हो तो मॉक्स ट्री ले सकते हो। और इसका कोड भी आपको मैं बता देता हूँ डिस्काउंट के लिए के पी फिफ्टी। अगर ये कोड लगाओगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और टेस्ट बुक की जो लिंक है उससे अगर आप डाउनलोड करके इसको बाई करोगे तो उसमें भी आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपको हमारे नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हो, वहाँ मेरे सारे नोट्स पड़े हैं। और भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे पूछ सकते हो। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, आगे भी हम ऐसे ही ज़ोरदार वीडियोस लाते रहेंगे। और साथ ही साथ हमारे नए चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर भी नए नए वीडियोज़ आते रहेंगे। Thank you very much, bye bye.